जय श्री राम, जय ज्योतिष। आज हम बात करेंगे दिशाशूल की। <clears throat> दिशाशूल क्या होता है और कैसे बनता है। एक विशेष दिशा में एक विशेष दिन यात्रा करना दिशाशूल कहलाता है, या यात्रा ना करना दिशाशूल कहलाता है। ठीक है, दिशाशूल को समझने से पहले हमें दिशाओं के बारे में समझना होगा कि दिशाएँ कितनी होती हैं। हमारे सनातन ग्रंथों में दस दिशाओं का वर्णन मिलता है। जिस प्रकार श्री रामायण जी में भी हनुमान जी ने जब युद्ध में हुंकार लगाई तो दसों दिशाएँ कांप उठी, ऐसा वर्णन आता है। ये दसों दिशा कौन कौन सी हैं? पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। अब उत्तर और पूर्व का जो क्षेत्र होता है जिसे हम जो है ईशान कोण के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार पूर्व और दक्षिण का जो क्षेत्र है उसे हम आग्नेय कोण के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार दक्षिण और पश्चिम का जो क्षेत्र होता है जिसे हम नैऋत्य कोण या नैऋत्य दिशा के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार पश्चिम और उत्तर का जो क्षेत्र होता है उसे हम वायव्य कोण के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार आकाश, अवध, पाताल, अधो को जो है ये दिशाएँ दिशाएँ हमारे मिलती हैं। हमारा सनातन धर्म के ग्रंथों में सदैव दसों दिशाओं का ही वर्णन मिलता है। दसों दिशाओं को समझने के पश्चात हम उनके देवताओं के बारे में भी अच्छे से जानते हैं कि हर हर दिशा का एक देवता होता है। आइए अब समझते हैं हम इसके भाव को कि दिशा शूल। सोमवार और शनिवार को पूर्व दिशा में नहीं जाना चाहिए। रविवार और शुक्रवार को पश्चिम दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए। मंगलवार और बुधवार को उत्तर दिशा और गुरुवार को दक्षिण दिशा, सोमवार और गुरुवार को आग्नेय दिशा, रविवार और शुक्रवार को नैऋत्य दिशा, मंगलवार को वायव्य दिशा, बुध और शनि को ईशान दिशा दिशा शूल होता है। अर्थात इस दिन इन दिशाओं की यात्रा नहीं करनी चाहिए। बुध को उत्तर दिशा का स्वामी होते भी हुए भी बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा बिल्कुल निषेध है। यदि एक जगह से रवाना होकर उसी दिन गंतव्य स्थान पर पहुँच जाना तय हो तो ऐसी यात्रा में तिथि, वार, नक्षत्र, दिशा, शूल, प्रतिशूल, योगिनी आदि का विचार नहीं करना चाहिए। इसके अलावा कुछ ऐसे विषय भी हैं कि भी आपातकाल में अगर जाना पड़े तो क्या करना चाहिए, क्योंकि मुख्य बात ये होती है। <clears throat> यदि फिर भी किसी कारणवश किसी दिशा में विशेष तौर पर जाना पड़ जाए तो जैसे कि रविवार को अगर आपको जाना है तो उसमें दलिया और घी खा करके आप जा सकते हैं। और सूर्य का जो <clears throat> परम वृक्ष है मंदार, मंदार की लकड़ी को साथ लेकर के जा सकते हैं, मंदार पर जल चढ़ा करके आप जा सकते हैं। इसी प्रकार सोमवार को अगर आपको जाना पड़ गया है तो दर्पण देख करके जाएँ, शीशे को देख करके जाएँ। चंद्रमा का जो वृक्ष होता है पलाश जो है, पलाश की लकड़ी को या तो साथ रखें या पलाश पे आप जो है जल चढ़ा करके आप जा सकते हैं। इसी प्रकार मंगलवार को गुड़ खा करके यात्रा की जा सकती है और खैर की लकड़ी को आप अपने पास रख सकते हैं या खैर पर आप जल चढ़ा करके जा सकते हैं। इसी प्रकार बुधवार को धनिया धनिया या तिल खा करके आप यात्रा कर सकते हैं। तो अपामार्ग जिसे हम लटजीरा भी कहते हैं, उस पर आप जल भी चढ़ा सकते हैं और उसको आप <coughs> साथ लेकर भी जा सकते हैं। बृहस्पतिवार को आप दही खा करके यात्रा कर सकते हैं। साथ में पीपल के वृक्ष को आप जल दे करके या पीपल के पत्ते को अपने पास साथ लेकर के जा सकते हैं। इसी प्रकार शुक्रवार को आप जौ खा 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 कर जो है आप कहीं भी जा सकते हैं, जौ की रोटी जो है खा करके आप जा सकते हैं। और गुलर का के पेड़ को जो है आप उसमें जल दे करके या उसकी लकड़ी को साथ रख करके जा सकते हैं। इसी प्रकार शनिवार को अदरक या उड़द, अदरक या उड़द को, को खा करके जो है आप जा सकते हैं। और <clears throat> शमी और पीपल दोनों में से जल चढ़ा करके या उनके उनको <clears throat> जो है <clears throat> पत्तों को साथ लेकर के या लकड़ी को साथ लेकर के जा सकते हैं। राहु का जो है दुर्वा और चंदन वृक्ष होता है, तो बृहस्पतिवार की शाम और रविवार की जो सुबह होती है प्रातःकाल, वो राहु का समय होता है। उस समय अगर आपको यात्रा करनी है तो चंदन की लकड़ी को आप अपने पास रख करके यात्रा कर सकते हैं। ये कुछ विशेष बातें हैं। और सबसे बड़ी बात जो है, आप <clears throat> जिस भी देवता की पूजा करते हैं, जो भी आपका इष्ट देव है, आप उसका कवच का पाठ करके भी आप यात्रा कर सकते हैं, बल्कि करनी चाहिए, कर सकते नहीं, करनी चाहिए, वो जो है सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इसके साथ ही श्री रामायण जी की एक चौपाई जो है, प्रभु नगर की जे सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। तो ऐसा जिस भी शहर में आप जाएं वहाँ पर जो है प्रभु के नाम का गुणगान करते हुए आप कहीं भी जा सकते हैं और प्रभु सदा पर अपनी कृपा बनाए रखें। जय श्री राम, जय ज्योतिष।